तुझा यहां से, कहीं दूर चला जा, इसे भी अपने साथ ले जा, कहीं दूर इससे शादी करके सुकून से अपने जिन्दगी जी, जा माना तेरी इमानदारी इंसानियत इसी देश की दी हुई एक धरोवर है, लेकिन आज इन सब चीजों की कोई वेल्यू नहीं है, आज कल यहां इंसान के अंदर इंसानियत बची ही नहीं है, बच्पन में घरवाले स्कूल में भेजते हैं, गलत बात से दूर रखते हैं, किसी स जरा सी भी तेरे दिल में इजज़त है, तो तू यहां से कहीं दूर चला जा, क्यों चला जाओ, क्योंकि तू अन्फिट है इस सोसाइटी के लिए, मैंने कोई गुना नहीं किया है, कौन कहता है कि तूने गुना किया है, पर यही सबसे बड़ा गुना है, सच्चाय और इम मैं हूँ और मेरे लिए तू है, बस, छोटी सी बात ने तूफान कड़ा कर दिया, यहां तक इंक्वारी बैट गई, तुझे मार कर फेक दिया गया, दूसरी इंक्वारी कर आस्ता मत निकाल दोस्त, तेरी भलाही के लिए तुझे समझा रहा है, तू चाहता है कि मैं डर के करप्शन है, क्या करें, इस देश में ऐसा कोई नहीं है, जिसने अपना काम निकालने के लिए किसी सरकारी करमचारी को रिश्वत ना दी हो, सब देते हैं, मेरी लाइफ में आज तक मैं ऐसा इंसा इंसान नहीं देखा है, अगर तुम्हें नॉमल लाइफ जीनी है तो मेरी पूरा देश उसक्स तब रह गया था, नेक्स्ट दे सारे देश में हल्ला मच गया, इतना ही नहीं, हमारे भूत्पूर प्राइम मिनिस्टर नरिसिमार राव के जीवन काल में उनका डेथ सेट्फिकर बना दिया गया था, 2002 में, बताने के लिए इसी बहुत सारी मिसाले हैं नकली आईएस, नकली आईपियस, नकली डॉक्टर, नकली लॉयार, यहां तक कि नकली हजबन और नकली वाइफ तक मिलेंगी, जो असली से कहीं ज़्यादा असली नजर आते हैं रोड पे चलने वाली किसी भी औरत को अपनी वाइफ बता कर डिवॉस लेने वाली यहां पर बहुत सारे हैं यह बात पता है तुम्हें, देश की रक्षा करने वाले डिफेंस से लेकर, देश को बरबाद करने वाले अलकॉहलिजम तक हर जगया पर करप्शन है हर चीज को हम जानते हैं लेकिन फिर भी अंजान बने वे हैं, हमें ऐसे जीना पड़ रहा है, खोन से लेकर, मारपीट से लेकर, समझाओते से लेकर, मोर्चे से लेकर, पढ़ाई से लेकर, धोके से लेकर, घद्दारी से लेकर, काम को बनाने और काम को बिगारने से लेकर, रूल्स को तोड़ने के लिए भी हर एक कार रेट बना हुआ है सारे सौधे पैसे से तै होते हैं जो कुछ भी हुआ उसे भूल जाओ और अपनी जिन्दगी को नई शुरुआत दो एड़ेस्ट करो इसी में तुम्हारी भलाई है पैसे खिलाने है ना तो फिर ठीक है खिलाओ अब दो कोई कम नहीं लेकिन गलत के सामने अपना सर नहीं चुकाऊंगा वक्त बदेगा देख देख देराओ अब कि अब कि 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 मुझे डर लग रहा है क्यो डर रही हो हां डरना तो उन्हें चाहिए जो गुनहा करते हैं हम इंसानों को सच्चाई के रस्ते पर चलना चाहिए सच्चाई से लड़ते हुए मौद भी आ जाये तो उस दिन मौद को कले लगाने के लिए मैं जारा सा भी नहीं डरूंगा जित में मुसीबत क्यों मोल ले रहे हो तुम सुकून से नहीं जी सकते क्या यह तुम्हारा स्वार्थ कह रह मतलब मैं सच्चाई का रास्ता नहीं छोड़ूंगा अगर बजगया तो ठीक है वरना मुझे भूल जाना तुम मेरे बात को समझने की कोशिश क्यों नहीं जाओ मेरे पस वक्त कम है और काम बहुत स्यादा मेरा रास्ता बहुत मुश्किल है और इस रास्ते पर मैं किसी को चाहता है मैंने कोई गुणा नहीं किया है बस तुम्हारी चाहत छोड़कर प्रेमी बदल देना या किसी को भूल जाना बहुत ईजी है लेकिन मैं ऐसा नहीं हूँ क्योंकि मैं सच्चा प्यार करता हूं तुमसे अच्छा तो मेरी महबत जूटी है तुम कहना क्या चाहते ह अगर सच का साथ देने पर कोई तुम्हारा साथ चोड़ दे तो चाने दे उसे तुम कहां जा रही हो एंदू एंदू जाने दे उसे तू तो मेरे साथ है ना सर आप मेरे साथ हैं या नहीं तुम जो कह रहे हो उतना इजी नहीं है मैं करके दिखाँगा सर मिरा साथ देने के लिए कद़णरों की जूरवत नहीं अच्छे लोग चाहिए हमारे देश की जो रक्षा कर रहे हैं वो रॉज नता नहीं तो इस देश को बेचना चाहते हैं आज की टेट में इमांदार नेता लोग तो सरफ लाइबरेरी में तस् सरकारी करमचारी वो तो कुरसी पकड़ी ही रहता है ना आप ही बताए क्या वो अपना काम इमांदारी से करता है सर हर गावर्मेंट डिपार्टमेंट में अच्छे लोगों की जरूत होती है लेकिन बड़े-बड़े निताओं का रिष्टेदारों ऐसा कहे कर ये वाहियात इ लिए किसी ना किसी को तो कदम उठाना ही है ये जुनून है जो ताकत देगा मेरे हिम्मत बढ़ाएगा वही ताकत मुझे हारने नहीं देगी वही मेरा हथियार होगा ये किसले भाई ले लिजे सर बात करनी है तुम्हारे चाय का पैसा तुम दोगे मेरे चाय का पैसा मैं दूगा ओके ये पेपर सही नहीं है मैं साइन नहीं करूँगा सर मुझे आपसे कुछ परसनल बात करनी है गवर्मेंट आरक्षित एक लैंड को जबरदस्ती गुन्डों के जरीए कबजा करके उससे अपनी प्रॉपर्टी बताकर एक प्राइविट जंस्ता के साथ सौधा किया गया उस पर हमारी खास रिपोर्ट ऐसा मीडिया का कहना है इंफिमेशन मिलते ही मैं यहां चलिया आपको डर नहीं लगता बहुत मुश्किल हो जाएगा जीना अगर हम डरने लगे दो मैंने हायर ओफिशल्स को इन्फरॉम किया था और पुलिस को भी ये बात बताई थी लेकिन वो वक्तर यहां नहीं पहुंचे वो इसलिए क्योंकि ये सभी लोग जानते हैं कि ये काम किस ने किया है चाहे किसी के भी जरिये क्यों ना हो गवर्मेंट आफिसर्स को करप्ट साबित करने की सचाय हमारे सामने आई है और इस बात की हमें खुशी हुई है ऐसे ही ब्रश्ट अथिकारी हमारे देश में सैकड़ों की तादाद में है तेश की जंता घबराई हुई है उनके होसलों को बढ़ा कर उनकी इंसानियत को जगाना यही इस प्रोग्राम का मकसद है जिसका नाम है आम आदमी का फैसला 32 साल की सर्विस सर और 99 बार ट्रांसवर हो चुका है रिटार्मेंट तक सिंचुरी पूरी हो जाएगी उसके बाद मैं अपने बाल बच्चों को लेकर गाउं चला जाओंगा लेकिन बदनामी का सहरा मैं अपने सिर पर नहीं बादूँँगा कता ही बहमानी नहीं करूँग नौकरी मिलते ही इंसानियत का गला घोड़ेते हैं सब लोग जिसे भी मौका मिलता है लूट खसोट में जुट जाता है हमारी जिंदगी फुटपॉल की तरह हो गई है पता है हम जहां भी जाते हैं वहां लाथ ही पड़ती है सर मेरी एकलौती और उलाद है सर उसे स्कूल स कि भी एक हथ होती है और हमसे भी साय नहीं जाता कि डैपर्स को बीच सड़क पे गोली उसे भूल देना चाहिए मुझसे जो भी हो सके का मैं करूंगा सर इंसाफ के साथ जो जुब होता है वो सबसे बड़ी ना इंसाफ ही है आज इंसाफ बचा ही कहां है समझ में नहीं आत है और उस चीज की कदर भी करती हूं सर तभी मैंने आपके साथ जुड़ने का फैसला किया है सर सच कहने वाले लोग आज भी इस देश में जिन्दा है सर लेकिन उन्हें दबाया जाता है यह सच है सर हमारा काम आसानी से हो जाएगा बस उन्हें धून निकालना है हमारे सब आप साथी मिलकर उन प्रस्ट लोगों को अच्छा सबक सिखाएंगे हम सब के सब तुम्हारे साथ है गुर्ड आप जाकर तुम सीतालक्ष्मी से मिल लोग मैं हूं सीतालक्ष्मी आप सीतालक्ष्मी है मैं हूं रामाचारी तो क्या है अरवेंद राजा जी ने बताया किया हुआ अब तक फ्रैक्स नहीं हुपाया अभी कर देती हुँ तुम अब तक प्रिली नहीं कर पाए जल्दी करो शाम तक दिलेवरी करनी है अब दर्वाजा खूला बंद करो अर्विन का है तो अरे बाप रे बाप आए से किस काम सवर कहां कर फस गये दीदी 1971 के मैरे सर्टिफिकेट का क्या हुआ इस काम में थोड़ा वाक लगता है इतना असान नहीं है उस भाई साब का नाम क्या है भगवान दास प्रॉडी के नाम में भगवान कि अब तो अब तो अब तो अब तो आधर आओ अपना अंगुठा दिखाओ वो आले हाथ का यह पागले के तू पता यह कितना इलिगाल है यह चोटे इडरा हाँ यह लेजा और उस रॉड़ी को जाकर दे यह मेडिकल कॉलिज का सर्टिफिकेट राजा साब ने तो बड़ी सही जगा भेजा है हमें शीला के साथ अपनी मेरिज सर्टिफिकेट बनवा लूँ क्या चाहो तो बनवा सकती है ऐसा डॉक्युमेंट बनाऊंगी कोई निपकड़ पाएगा तेकिन उसका बॉइफिर्ण एक जिम इंस्ट्रक्टर है उससे एक गुनेगार गुनाह करने से नहीं डरता मेरे पिताजी पी डवलूडी में सिविल इंजीनियर थे उन्हें बीच सड़क में ट्रक से उड़ा कर मार दिया गया वहां मौझूद लोगों ने ड्राइवर के खिलाफ गवाही भी दी मेरे पिताजी की गलती नहीं थी सर उसके ब ही सब कुछ है पैसा नहीं जानता कि वो घरीब के पास जा रहा है या अमीर के पास कोई आदमी खुशी से गलत काम नहीं करता सर हालात के सामने मजबूर होकर उसे यह काम करने ही पड़ते हैं सीता देवी तुम्हारा राव अर्विन तुमने जो कहा वो फेक डॉक्यमेंट्स में एड़ी कर दूंगी और कुछ नहीं मुझे सब ओरिजनल चाहिए इसलिए अंकल ने मुझे आपके पास बेचा है एक डिनस मस्पूत बनाना है यह तो बहुत है तुम मेरे जी एस से मिल लो उसकी पास एक सीनु नाम का कंपाउंडर है वो सब संभालेगा अरे सीनु मैं हूँ क्या चाहिए तुम्हार चाहिए हमें तुम लोग एक महीने बाद आना देखता हूँ कि कि हैं अजये हो दो दिन में तो दिन के वाली करता हूँ आपका काम करूंगा तो किसका करूंगा साहब ए तेरे बार बोला तेरे पति के बौड़ी यानिए तुभी निकलना आए से जिनु बिजनेस बढ़े जोर शोर से चल रहा है तुम लुग भी दवाई ले जाकर बा ठीक है तुम लोग एक महिने में आ जाना देखता हूं जो तुने पहले करता उसे फिर से दौर आ रहा है मारूंगा तुझे वो पैसे निकल यह रख चल शाम को आ जाना फाइल सुम्हें मिल जाएगी लग जा काम पर सिर्फ कहने के लिए गवर्मेंट हॉस्पिटल है यहां तो हर बात के पैसे लगते हैं सर इसमें साइन कर दीजे सक्षैन तो है हुँ, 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 हुँ